राधे राधे, जय श्री कृष्णा। सभी मित्रों को देव दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, हृदय से सादर प्रणाम। पूरे भारतवासियों को तथा विश्व के समस्त लोगों को हमारी देव दीपावली की अनंत शुभकामनाएँ। आप सभी लोगों को देव दीपावली पर हर्षोल्लास के साथ पूजन करना चाहिए और अपने बंधु बांधवों में भी खुशहाली बांटना चाहिए। देव दीपावली वाले दिन खील से पूजन होता है और गट्टा जो मिट चीनी का गट्टा बनता है, बतासे से पूजन होता है। पतासा, खील और हाथी घोड़े। हमारे बचपन में हमारी माँ जब देव दीपावली पर पूजन करती थी तो हाथी घोड़ा लावे, उससे पूजन करते थे। आप ये समझिए कि हम खील से ही पूजन क्यों करते हैं, क्योंकि खील खिले खिले होते हैं और लक्ष्मी जी हमारे घर में खिले खिले कदमों से आएँ, सुख शांति समृद्धि परिपूर्ण करें। देव दीपावली का बहुत ही शुभ मुहूर्त है और सिद्धियाँ प्राप्ति करने का भी मुहूर्त है। कई कार्य कई वर्षों से नहीं हो पा रहे हैं तो इन मुहूर्त में आप साधना करें, आपकी अवश्य कार्य पूर्ण होंगे। ध्यान देना है बंधुओं, 24 तारीख में हम देव दीपावली कर रहे हैं, 24 अक्टूबर में। क्यों? इस दिन भी अमावस्या की प्राप्ति हो रही है और 25 तारीख में भी अमावस्या है। 25 तारीख में भी अमावस्या जो लग रही है, ये देव पितृ अमावस्या, इसमें ग्रहण का भी विवरण है, आगे आपको बताएंगे। देव दीपावली का जो पर्व हम लोग मनाने के लिए उद्यत हो रहे हैं, त्यौहार करने के लिए उद्यत हो रहे हैं, तैयार हो रहे हैं, इसमें एक प्रसन्नता रखें, अपने घर का सज्जीकृत करना। सज्जीकृत करना देवालय में विशेष तरीके से। एक निवेदन और है, आजकल लोग चांद जो पैर बने हुए आते हैं स्टिकर, लक्ष्मी के पैर बने हुए स्टिकर आते हैं, उन्हें अपने घरों में लगाते हैं। कदाप न लगाएं। स्वास्तिक भी चरणों में आपके नहीं लगना चाहिए। लोग अपने घरों में सोकेट के लिए लगाते हैं कि लक्ष्मी आएंगी, बिल्कुल नहीं, उसमें आपका पुण्य गमन हो रहा है, क्योंकि आप लक्ष्मी के पैरों पर आपका पैर रखा जाएगा, स्वास्तिक पर आपका पैर रखा जाएगा। आपके घर में कई माताएं बहनें रजस्वला भी होकर के उस पर कदम रखेंगी, तो आप समझिए, आप ही अपने लॉजिकल दिमाग से सोचिए ना कि कैसा पुण्य प्राप्त होगा। आप तो अच्छे के लिए किए और वह हानिकारक हो रहा है, तो वो चिन्ह नहीं लाना है। अगर ला भी रहे तो द्वार पर उन चिन्हों को लगाएं, अपने देवालय में, मंदिर में उन चिन्हों को लगाएं तो लाभप्रद होगा। तथा देव दीपावली के कुछ मुहूर्त हैं, आइए मुहूर्त पर बात करते हैं। वो मुहूर्त अमृत काल जो है वह प्रातः छः बजकर पच्चीस मिनट से लेकर सात बजकर के बावन मिनट तक अमृत काल मुहूर्त है देव दीपावली पर।
प्रातः का पूजन है और वैसे भी कहा गया है कि हमारे उत्तराखंड में तथा पूर्वा पूर्वांचल में और जो उत्तर भारत का क्षेत्र है, उत्तर भारत में जो अनुष्ठान, साधना, योग और पूजन जो करते हैं वह प्रातः पूजन की मान्यता विशेष देते हैं। तो प्रातः अमृतकाल में पूजन करें तो अच्छा है। कुछ चौघड़ियाँ लेकर के आपके बीच में आया हूँ, जो सुबह की प्रातः की जो चौघड़ियाँ हैं वह शुभ चौघड़ी है नौ बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर के दस बजकर पैंतालीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त है प्रातः मध्यान्ह, प्रातः ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से मध्याह्न बारह बजकर चौंतीस मिनट तक अभिजीत मुहूर्त प्राप्त हो रहे हैं। फिर कहते हैं कुंभ लग्न की जो मुहूर्त है वह दोपहर दो बजकर सैंतीस मिनट से प्रारंभ होकर चार बजकर के सात मिनट तक जाएगा। अंक ज्योतिष कहता है कि कुंभ लग्न जो है ना वो दो बजकर सैंतीस मिनट, तो सात तीन दस और दो बारह, यह लग्न खर्च जो है यह आपको कुंभ लग्न में सुख शांति समृद्धि की प्राप्ति होगी। तथा लाभ जो मुहूर्त आ रहा है वह दोपहर में तीन बजकर पाँच मिनट से प्रारंभ होकर के और सायं चार बजकर बत्तीस मिनट तक वह लाभ मुहूर्त है, जो कि पूजन में उत्तम रहेगा। फिर कहते हैं अमृत मुहूर्त जो द्वितीय पाली का मुहूर्त है वह अमृत मुहूर्त में प्रातः चार बजकर बत्तीस मिनट से पाँच उनसठ तक शुभ मुहूर्त है। और गोधूमिल बेला तो पावन पुनीत बेला है, गोधूमिल में आप पूजन करें तो लाभप्रद होगा। फिर चरमुहूर्त आता है और वृषभ लगन है, जो सभी लोगों को जानकारी होना चाहिए कि वृषभ लगन सात बजकर सायंकालीन में माताएं बहनें पूजन करती हैं। और बचपन में हम लोग तो दीपक लेकर के ड्यूटियां लगती थी, मम्मी जी कहती थी दीपक ले जाओ, वहाँ रख के आओ, वहाँ रख के आओ, अपने घर में कोने कोने दीपक जलाओ, जिसमें अंधकार को दूर करो, प्रकाश को भरपूर करो। अंधकार दूर होगा तो सुख शांति की प्राप्ति होगी। मित्रों, अंधकार को दूर करो, प्रकाश को भरपूर करो, तो कोई भी कोना नहीं छोड़ना है। सायंकालीन सात बजकर तेरह मिनट से दीप प्रज्वलित का कार्यक्रम आपका प्रारंभ है, पूजन का कार्यक्रम प्रारंभ है। माताएं पूजन कर रही हैं सात बजकर तेरह मिनट से रात्रि नौ बजकर दस मिनट तक। कुछ रात्रि का मुहूर्त आ रहा है जो लाभ है, रात दस बजकर उनतीस मिनट से रात्रि बारह बजकर बारह मिनट तक यह लाभ मुहूर्त है। फिर कहते हैं सिंह लग्न, सिंह लग्न जो है यह एक बजकर इकतालीस मिनट से रात्रि ब्रह्म मुहूर्त तीन बजकर छः मिनट तक है। इसमें यदि आप पूजन करते हैं तो महालक्ष्मी प्रसन्न होगी, खिले खिले कदमों से आपके घर आएंगी, सुख शांति समृद्धि परिपूर्ण करेंगी। दीपावली पर पूजन के लिए विशेष सामग्री क्या जुटानी चाहिए?
विशेष सामग्री में आप इक्षुद रस दंड जरूर ले आएँ, मीन्स गन्ना जरूर लाना चाहिए। गन्ने का भी पूजन करना चाहिए। सात खंड में पूजन करें तो विजयी विनयी का शुभ आशीर्वाद प्राप्त होता है। कमल गट्टा लाएं, कमल गट्टे से पूजन करें, माँ लक्ष्मी प्रसन्न होगी। ओम श्री लक्ष्मी नमः बोल करके ग्यारह कमल गट्टे से हवन करते हैं तो माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। हल्दी की गांठ, केसर, कुमकुम चंदन तथा चांदी का सिक्का अपने घर में ला करके दूध दही पंचामृत से बनाएं। पूर्वाभिमुख होकर ईशान कोण में बैठकर पूजन करें, माँ भगवती लक्ष्मी का आगमन होगा। दीपावली वाले रात्रि में आप अपने घर में गूगल का भी धूप देंगे तो जितनी नकारात्मक शक्तियां हैं सब दूर भाग जाएगी। अपने देवता, कुल देवता तथा देवता पितृदेवता के चरणों में भी खूब सुंदर से साफ सज्जा करके उनके भी अस्त्र आयुधों को साफ सज्जा करके पूजन करके मत्था टेक कर प्रणाम करें, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। देव दीपावली पर अपने घर में बैठे बुजुर्गों के चरणों में प्रणाम करें, दो चार दस मिनट उनके कदम को दबावें, उनके पैरों की सेवा करें, उनसे बैठकर कुशलक्षेम करें, अवश्य आपकी मनोकामना पूरी होगी। जो विद्यार्थी जीवन के व्यक्ति हैं, देव दीपावली पे कर लो साधना, एक वर्ष तक तुम्हें चारों तरफ विजय ही विजय प्राप्त होगा, एजुकेशन में मन लगेगा। जो तुम्हारी पुस्तक है उनमें कुमकुम का तिलक करें और तिलक करने के बाद मित्रों, ये कोई आज नई बात नहीं हम आपको बता रहे हैं, ये अनादिकाल से चला आया, शाश्वत सनातन से चला आया। आप उसमें पूजन करेंगे, आस्था रखेंगे, श्रद्धा रखेंगे, विश्वास रखेंगे तो जीत आपकी अवश्य होगी। अब हम बात करते हैं अपनी गृहिणियों के लिए लक्ष्मी का लक्ष्मी पूजन करना है। अपने घर में जो कन्याएं हैं उनका भी पूजन करें, उनको भी नए नए उपहार भेंट करें तथा अपने घर की गृहिणियों का भी मन मुताबिक आप कार्य करें तो आपके जीवन में सुख शांति समृद्धि होगा। दीपावली पर दिन, दीपावली त्यौहार पर आप संकल्प लो कि आज से अपने घर पर समय से पहुंचोगे और अपने घर पर पहुंचने के बाद क्लेश नहीं करना है, आनंदित रहना है, सुखमय रहना है तथा सारे कार्यों को मिलपट करके करना है और सबका त्यौहार मनमाना है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय बद्री, जय जय केदार।